जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel NIOS online hub में, जहां दोस्तों मिलती है शिक्षक भर्ती से लेटेस्ट अपडेट। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं, यूपी में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती जो है मामला अभी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, उसी को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, जो कि दोस्तों ये करंट अपडेट है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। सोलह जुलाई आठ बजकर ये जो है साढ़े आठ बजे के आसपास में ये अपडेट हुआ है और ये हिंदुस्तान नई दिल्ली संवाददाता की ओर से ये जारी हुआ है। तो यहाँ पर देखेंगे लिखा है, UP उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती शिक्षा मित्रों के मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई आज। क्या है पूरी अपडेट इस वीडियो में देखते हैं। और आगे बढ़ने से पहले यही रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको शिक्षक भर्ती रिलेटेड आपको इस चैनल पर वीडियो दी जाती है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती मामले में यूपी सरकार गुरुवार को जो है अपना पक्ष रखेगी। अदालत यूपी सरकार की संशोधन याचिका पर सुनवाई कर रहा है और यूपी सरकार ने याचिका दाखिल पर उच्च न्यायालय द्वारा अपने उस आदेश को दोबारा विचार करने की मांग मांग की है। उसके बाद आगे यहाँ पर लिखा हुआ है कि जिस आदेश में अदालत ने सैंतीस हज़ार तीन सौ उनचालीस पद भरने पर रोक लगा दी थी। फिर आगे यहाँ पर देखेंगे तो लिखा हुआ है कि यह है विवाद। तो क्या है विवाद? शिक्षा मित्र का कहना है कि जो भी योग जो है शिक्षा मित्र पैंतालीस पचास से ज़्यादा अंक हासिल करते हैं उन्हें भारंग देकर नियुक्ति दी जाएगी। फिर आगे लिखा हुआ है इसमें कि लेकिन सरकार ने 2019 की परीक्षा में कटअप अंक बढ़ाकर पैंसठ साठ कर दी, जिसमें बत्तीस हज़ार छः सौ उनतीस शिक्षा मित्र उम्मीदवार बाहर हो गए। और यहाँ पर आगे लिखा हुआ है, फिर आगे यहाँ पर देखेंगे तो लिखा हुआ है कि हाईकोर्ट ने उन्हें राहत नहीं मिलती है तो वो सुप्रीम कोर्ट आ गए। दरअसल यहाँ पर लिखा हुआ है कि भारांग देने की बात सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में की थी, जब प्रदेश में लाखों शिक्षा मित्रों की सहायक शिक्षक भर्ती पर नियुक्ति को अवैध मानकर निरस्त कर दिया था। कोर्ट ने कहा था कि भविष्य में होने वाली भर्ती इन शिक्षा मित्र के अनुभव को देखते हुए जो है सरकार अतिरिक्त भारांग देते हुए विचार कर सकती है, यानी कर सकती है। मामले की सुनवाई जो है सोमवार को होने की संभावना है।
तो दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हैं ये अपडेट आ रहा है और भी मैं अब आपको अपडेट दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये जो है अमर उजाला डॉट कॉम के माध्यम से अपडेट आ रही है और आ, ये भी जो है आज का ही अपडेट है, आपकी स्क्रीन पर है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती मामला शिक्षा मित्रों के लिए जो है साठ पैंसठ फीसदी कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा सुप्रीम कोर्ट। और यहाँ पर देखेंगे तो क्या अपडेट निकल के आ रही है स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, जो कि उमर अमर उजाला डॉट कॉम के माध्यम से निकल के आ रही है कि लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती मामले में सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को कहा कि हमें भर्ती परीक्षा में शिक्षा मित्रों के लिए साठ पैंसठ फीसदी कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा लगता है। और कोर्ट ने अपनी इस मौखिक टिप्पणी में यह भी कहा कि हमें लगता है कि इस परीक्षा में बीएड छात्रों को शामिल करने पर कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। इस मामले में सुनवाई बृहस्पतिवार को जारी रहेगी, जैसा कि आज जो है बृहस्पतिवार है। और यहाँ पर देखेंगे लिखा है कि जस्टिस यूज ललित और जस्टिस मोहन की पीठ में सुनवाई के दौरान मौखिक तौर पर कहा कि हमें नहीं लगता है कि भर्ती परीक्षा के लिए आवेदन मांगने से पहले या बाद में कटऑफ में फेरबदल करने की आपत्ति होनी चाहिए। दरअसल अभ्यर्थियों ने एक समूह परीक्षा प्रक्रिया के दौरान कट ऑफ बढ़ाने को चुनौती दी थी और पीठ ने कहा कि प्रथम दृष्टि शिक्षा मित्रों के लिए साठ पैंसठ कट ऑफ जो है अधिक नज़र आता है। और फिर यहाँ आगे देखेंगे लिखा है याचिकाकर्ताओं की ओर से पेश वरिष्ठ वकील पीएस पटवालिया ने कहा कि आवेदन मांगने के बाद कट ऑफ बढ़ाना गलत है। और यहाँ पर लिखा है कि बीएड छात्र सहायक शिक्षक भर्ती में शामिल होने की पात्रता नहीं रखते हैं और बीएड उम्मीदवारों के लिए जो है छः महीने का ब्रिज कोर्स ब्रिज कोर्स नहीं नहीं किया गया जो सहायक भर्ती के लिए ज़रूरी आहारता है। उन्हें केवल प्र, प्रशिक्षुक शिक्षकों के रूप में भर्ती किया जा सकता है। इस दौरान पीठ ने कहा कि परीक्षा के लिए बीएड छात्रों की पात्रता को लेकर सवाल नहीं उठाया जाना चाहिए। फिर आगे लिखा हुआ है यहाँ पर कि भर्ती परीक्षा से संबंधित कई याचिकाएं दायर है और उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षा मित्र एसोसिएशन सहित अन्य इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ पीठ के 6 मई के आदेश को चुनौती दी है और हाई हाईकोर्ट ने उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की कटऑफ बढ़ाने का जो है निर्णय सही ठहराया था। साथ ही जो है भर्ती प्रक्रिया तीन महीने में पूरी करने को जो है कहा था। फिर आगे यहाँ पर लिखा हुआ है कि बोर्ड ने भर्ती प्रक्रिया में सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए जो है पैंतालीस पैंतालीस से पैंसठ फ़ीसदी और आरक्षण के लिए चालीस से बढ़ाकर साठ फ़ीसदी कटअप जो है निर्धारित किए। फिर आगे यहाँ पर लिखा है कि कटअप में बढ़ोतरी परीक्षा के बाद की गई। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने 9 जून को अंतरिम आदेश पारित कर यूपी सरकार से कहा कि वह शिक्षा मित्र के लिए सैंतीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे पदों को छोड़कर नियुक्ति प्रक्रिया जारी रखे। वही बेसिक टीचर सर्टिफिकेट यानी बीटीसी प्रशिक्षक उम्मीदवार के एक समूह इस भर्ती परीक्षा में बीएड छात्रों को शामिल करने की एक चुनौती दी है। तो दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि आज जो है उसका सुनवाई था, लेकिन ये सुनवाई जो है जहाँ तक सूत्रों के मुताबिक पता चल रहा है कि ये सुनवाई जो है टल गई है। और क्या होता है आपको जो है इस चैनल पर अपडेट दी जाएगी और क्या-क्या अपडेट आ रहा है आप देखेंगे इस वीडियो में। दोस्तों जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे ये आज तक की खबर है और 15 जुलाई का अपडेट है। यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती मामले में कल भी सुनवाई जारी रहेगी, यूपी सरकार अपना पक्ष रखेगी। तो दोस्तों सूत्रों के मुताबिक जो है जानकारी मिल रही है कि ये जो है आज टल गई है। जो भी अपडेट आएगा आपको जो है करंट अपडेट दी जाएगी, लेकिन अभी तक सूत्रों से मुताबिक चल रहा है कि ये केस की सुनवाई जो है टल गई है। और यहाँ पर लिखा है कि इस केस में याचिकाकर्ताओं ने अभी अपना पक्ष रखा है और देख सकते हैं मॉडिफिकेशन की याचिका पर चल रही सुनवाई। और यहाँ पर लिखा है कि उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती में मामले में सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को भी सुनवाई जारी रखेगी। याचिकाकर्ताओं ने अभी अपना पक्ष रखा है, गुरुवार को यूपी सरकार अपना पक्ष रख सकती है। बता दें कि यूपी सरकार के मॉडिफिकेशन की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई कर रहा है और यूपी सरकार ने याचिका दाखिल कर सुप्रीम कोर्ट ने उस आदेश पर दोबारा विचार करने की मांग की है जिस आदेश पर कोर्ट ने सैंतीस हज़ार तीन सौ उनतालीस पद पर रोक लगा दी थी और इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने आंसर सीट विवाद पर दाखिल याचिका देने से इनकार कर दिया। बता दें कि इस प्रश्न बता दें कि एक ही प्रश्न में बहुविकल्प उत्तर में से एक से ज़्यादा विकल्प सही होने से विवाद उठा है। ऐसे प्रश्न उत्तरों को विवाद को लेकर सुप्रीम कोर्ट जो है ऋषि मिश्रा की तरफ से याचिका दायर की गई थी। तो दोस्तों फ़िलहाल के लिए है इतना ही अपडेट। और मैं आपको बता दूं कि ये जो है सुनवाई नहीं हुई है और जो भी अपडेट आएगा आपको इस चैनल पर दी जाएगी, चाहे वह आप बिहार से शिक्षक भर्ती से अपडेट लेना चाहते हैं, यानी भारत की जितनी भी जो है स्टेट से शिक्षक भर्ती रिलेटेड आपको जो है मिलेगी जानकारी। मैं बता दूँ, कल भी जो है बहुत अच्छा जो है बहस हुआ है, आपको पता होगा कि कल भी जो है बहुत अच्छा बहस हुआ है और जैसे जैसे दोस्तों अपडेट आएगी और करंट अपडेट आएगी आपको इस चैनल पर दी जाएगी। तो फ़िलहाल के लिए इतना ही अपडेट है कि आज जो है सुनवाई टल गई है, यानी सूत्रों के मुताबिक पता चला है कि आज जो है सुनवाई टल गई है। और जैसे जैसे आपको और भी करंट अपडेट आता है आपको इस चैनल पर दी जाएगी। तो आशा करता हूँ कि दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में वीडियो को एक लाइक कर देना और बाकी दोस्तों तक शेयर कर देना। और जो दोस्तों जो भी अपडेट आएगा हाईकोर्ट का जो है उसको मानना पड़ता है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि हाईकोर्ट से बड़ा कोई भी जो है जजमेंट नहीं होता है। तो इस तरह आपने देखा कि जो है ये मामला जो है सुप्रीम कोर्ट में अभी चल रहा है और आज जो है सुनवाई अभी तक नहीं हुई है और यानी आज जो है सुनवाई टल गई है, ऐसा पता चल रहा है। जो भी अपडेट आएगा करंट अपडेट आपको दी जाएगी। फिलहाल के लिए इतना ही अपडेट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।